वल्कम टो सबाजी Teeny एल्थे टिप्श वेल्टी, सबाजी एल्थे टिप्स्काषपु का इस चीज़ का दावा करते हैं इसके result देकर मेरी भी बिल्कुल हैरत अरूज पे थी और जब आप इसको खुदी स्तमाल करेंगे तो आप वीडियो को डैफिनेटली लाइक करेंगे इस रेमडी को बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में आपको एक चमच लैमन जूस का चाहिए होगा मेरे पस बिल्कुल छोटे चोटे से lemon है अभी मैंने पोदे से उता रहे हैं बिल्कुल चोटे हैं बिल्कुल चोटे हैं बिचारे तो मैं इन छोटे से lemon चार मैंने लिए हैं और इन चारों का juice जो है वह वो मैं collect करूँगी सब को अच्छे से निचोल देने के बाद हमारा एक क्लेक्ट हो जाएगा दूसरा इंग्रीडियंट आपके साल शेयर करते हैं वो है ग्रेप विनिगर यानि कि सिर्का अंगुरी सिर्का अंगुरी मैंने पंसार की दुकान से खुरूइदा है 1.500-200 रुपेज आपको यह बाटल मिल जाती है अगर आप किसी माट से इसको खरीद से पंसार से या बजार से खरीज सकते हैं उसके बाद हम इसमें एक एक करके तीन चाय वाले चमच आइड करेंगे बेकिंग सोड़ा आइनो यह ज्यादा हो गया लेकिन रिजल्ट मिलने के बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपने इसको कितनी देर के लिए इस्तामाल करना है और यह बिल्कुल पानी वाले टेक्स्चर में आजाना चाहिए अब आपको क्या करना है कि कोई भी एमर्जंसी वाइटनिंग सीरम चाहिए मैं यहाँ पे गोल्डन परल का नाम नहीं ले रही हूँ कि ज़रूरी आप यही इस्तमाल करें अगर आप इंडिया से हैं पाकिसा नहीं है तो आप बेसन का इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन बेसन से आपकी स्किन और ज्यादा ड्राइ हो जाएगी इसलिए आप टालकम पाउडर एड़ करिए इससे इसका टेक्स्चर बहुत अच्छा हैगा क्रीमी कंसिस्टेंसी में आजाएगा इसको अप्लाई करना हाँ अगर आप सिरफ मीठा सोडा इसमेड करेंगे तो मीठा सोडा नीचे बैठ जाएगा और दानेदार हो जाएगा और अप्लाई करना इसको मुश्किल हो जाएगा अच्छे तरीके से तमाम चीज़े मिक्स हो कि एक फेस मास की शकल में आ जाएगी अब आप इसे अपने हाथ कि शापर वाले जो ग्लाव्स होते हैं बालों को कलर करने के साथ जो मिलते हैं आपको डिबी के अंदर वही वाले ग्लाव्स चाहिए होगी अगर आपके पास वो नहीं है प्लास्टिक ग्लाव्स नहीं है शापर वाले ग्लाव्स नहीं है तो आप शापर का इस्तमाल भी कर सकते हैं तीस मिनिट के बाद हम देखते हैं क्या सूरत अले काफी ज्यादा स्टीम और पानी आपके शापर के अंदर जमा हो जाएगा अब आपने क्या करना है कि शापर को रिमूफ करना है और रिमूफ करके जैसे आप देखेंगे कि आपके हाथों के उपर जो थर्दी के व करने के बाद में आपको रिजर्ट दिखा देती हूँ मैंने अपने बाजू पर अपलाई नहीं किया था जहां तक मैंने अपलाई किया था वहां तक बहुत ही खुलके बहुत ही जबरदस्त वाले रिजर्ट हमें मिला है जितना सा मेरा हैंड फियर था उतना अगर आपका ह आपको डेली रात में नाइट क्रीम्स अप्लाई करने की जरूरत नहीं है तीस मिनट का यह मैनिक्योर आप कर लिजिए आप हफते में इसको एक बार ट्राई कर सकते हैं ट्राई करने के बाद आप अपने हाथों के उपर एलोवेरा जेल या फिर अच्छा वाला सूतिंग लो अगर आपके हाथ ज्यादा काले हैं तो आप इसे हफते में दो से तीन बार भी ट्राइ कर सकते हैं तो लेसन की तरफ चलते हैं लेसन में आपको यह कहना चाहेंगे कि जब तक इंसान दूसरे की जगा पे खड़ा नहीं आती इस बात पर गौर के रिए अपना डेर सारा ख्या लेकि इंशाला मैं आपसे मिलूंगी नेक्स वीडियो में तब तक इलिए खुश रही है अबाद रही है समस्कराते रही है और देखते रही है सबाजी हेल्थ इन ब्यूटी टिप्स अलाह आफीज